इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें MiddleEast पर आकर टिक गई है। न्यूज़पेपर और चैनल पर जंग के चलचित्र चल रहे हैं। जंग किसी भी मुल्क के लिए अच्छी नहीं होती है, क्योंकि इसमें बड़े पैमाने पर तबाही होती है। ऐसे में बड़ी जंग के हालात बन गए हैं और ये युद्ध बड़े पैमाने पर हुआ तो पूरी दुनिया को इसका खामियाजा भुगतना होगा। क्योंकि जंग में पैसा और ताकत दोनों चाहिए, तभी जीत संभव है। इसलिए आइए आपको बताते हैं कि अर्थव्यवस्था और आर्मी दोनों के लिहाज से ईरान और इजरायल कितने ताकतवर हैं। अगर ईरान और इजरायल के बीच फुल स्केल वॉर शुरू हो गया तो कौन सा देश भारी पड़ेगा? इस पैकेज के माध्यम से हम जानेंगे कि ईरान और इजरायल में से किसकी सेना ज़्यादा ताकतवर है और इनके पास कौन-कौन से हथियार हैं। इन दिनों ईरान और इजरायल में तनातनी ज़्यादा ही बढ़ती हुई दिख रही है, जहां ईरान अपने दुश्मन देश इजरायल पर मिसाइल दागने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा, तो वहीं ईरान इसको इंतकाम करार दे रहा है। तो उधर इजरायल ने भी बदला लेने की कसम खाई है। ईरान और इजरायल दोनों ही देश ये जानते हैं कि इस जंग में उन्हें बड़ी आर्थिक क्षति होगी। ये दोनों देश आर्थिक रूप से मजबूत है। जहां ईरान के पास तेल के भंडार हैं, तो इजरायल अपनी तकनीकी से दुनिया में जाना जाता है। ईरान की कमाई तेल से होती है तो इजरायल तकनीकी बेचकर पैसा कमाता है। पहले इजरायल ने नसरल्लाह को मारा तो अब ईरान ने तेल अवीव पर रॉकेट और मिसाइलों की बरसात कर दी है। वैसे तो MiddleEast में इजरायल का मुस्लिम देशों के साथ संघर्ष सालों से चला आ रहा है, लेकिन अक्टूबर 2023 से में हमास के इजरायल पर हमले के बाद से हालात बिगड़ते जा रहे हैं। लड़ाई इजरायल और फिलिस्तीन के बीच चल रही थी और इसमें ईरान भी कूद गया, चूंकि ईरान ने इजरायल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया है। हम आगे हमारी इस खास पेशकश में ईरान और इजरायल की अर्थव्यवस्था, सेना, हथियार, Hypersonic missile, एयरफोर्स और नेवी के साथ ही परमाणु हथियार की ताकत की बात भी करेंगे। तो सबसे पहले ईरान की सेना की बात कर लेते हैं, जिसकी आबादी करीब 9 करोड़ के आसपास है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान का रक्षा बजट करीब 7.4 बिलियन डॉलर है। ईरान दुनिया की चौदहवीं सबसे बड़ी मिलिट्री ताकत है और MiddleEast में सबसे बड़ी सैन्य ताकत। उसकी सेना में करीब पाँच लाख अस्सी हजार सैनिक हैं और करीब दो लाख के आसपास रिजर्व फोर्स है। दोनों को मिलाकर कुल सैनिकों की संख्या की अगर बात की जाए तो सात लाख अस्सी हजार के आसपास ये बैठती है। उधर एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार हम सेना को लेकर ही इजरायल की बात करें तो इजरायली आर्मी दुनिया की बीसवीं सबसे ताकतवर आर्मी है।
इजरायली सेना में करीब एक लाख उनहत्तर हजार पाँच सौ एक्टिव सैनिक हैं, तो करीब चार लाख पैंसठ हजार रिजर्व यूनिट में कुल मिलाकर करीब छह लाख चौंतीस हजार पाँच सौ सैनिक है। सैनिकों के मामले में वह ईरान से पीछे जरूर है, लेकिन इजरायल का डिफेंस बजट ईरान के मुकाबले सात गुना ज्यादा है। सेना के बाद अब हम बात कर लेते हैं दोनों देशों यानी ईरान और इजरायल के हथियारों की। तो ईरान की सबसे बड़ी ताकत उसकी बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। एक खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक पूरे MiddleEast में ईरान ऐसा देश है जिसके पास सबसे ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। वहीं एक न्यूज़ चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक 1980 के दशक में पड़ोसी देश इराक से लड़ाई के दौरान ईरान ने अपने मिसाइल सिस्टम पर काम करना शुरू किया और फिर अगले एक दशक में उसने छोटी दूरी की सैकड़ों मिसाइलें डेवलप की। उधर इजरायल हथियारों की अगर बात करें तो आयरन डोम और डेविड स्लिंग जैसे एयर डिफेंस सिस्टम्स उसकी सबसे बड़ी ताकत है, जो लॉन्ग रेंज से लेकर छोटी दूरी की मिसाइलों, रॉकेट और Drone को हवा में ही मार गिराते हैं। इसके अलावा इजरायल के पास 1200 से अधिक तोपखाने, मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम और स्मार्ट बम जैसे हथियार भी हैं, जो टारगेट पर अचूक निशाना लगाते हैं। वहीं अब मिसाइलों को लेकर दोनों देशों की बात करें तो ईरान के पास सेजिल स्वाम की मिसाइल है जो 17,000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 2500 किलोमीटर तक जा सकती है। इसी तरह खैबर मिसाइल की रेंज 2000 किलोमीटर है। हज कासेम भी 1400 किलोमीटर की रेंज तक जा सकती है। ईरान के पास के एच फिफ्टी फाइव जैसी क्रूज मिसाइल भी है और दावा किया जाता है कि यह परमाणु क्षमता से लैस है। अपने साथ 3000 किलोमीटर तक परमाणु हथियार ले जा सकती है। ईरान ने इस बार इजरायल पर जिन Hypersonic मिसाइलों से हमला किया है उसे पिछले साल जून में ही दुनिया के सामने रखा था। यह साउंड की स्पीड के मुकाबले पाँच गुना तेजी से चलती है और इनको Intercept करना बहुत मुश्किल है। इसके अलावा ईरान पूरे MiddleEast में Drone का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर भी है। उसके पास मोहाजिर टेन नाम का Drone है जो 2000 किलोमीटर तक जा सकता है और 200 किलो वजनी वेपन भी ले जा सकता है। ईरान और इजरायल में एयरफोर्स और नेवी की क्या स्थिति है, इसको लेकर भी हम चर्चा कर लेते हैं। जहां ईरान के पास दो सौ तिहत्तर फाइटर जेट और लड़ाकू एयरक्राफ्ट हैं। इसके अलावा 50 से ज़्यादा हेलीकॉप्टर, 240 ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर, 1700 टैंक, पाँच सौ बहत्तर बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं। Israel के मुकाबले ईरान की नौसेना आधुनिक नहीं है, लेकिन उसके पास 220 के आसपास जहाज हैं, जबकि Israel के पास 60 जहाज ही हैं। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली आर्मी के पास कम से कम 241 लड़ाकू जेट, 48 लड़ाकू हेलीकॉप्टर और 2200 के आसपास टैंक हैं। नेवी की बात करें तो Israel के पास कम से कम सात युद्धपोत और छह पनडुब्बियां हैं जो परमाणु हथियार ले जाने और लॉन्च करने में सक्षम हैं। इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद Israel की सबसे बड़ी ताकत है, जो अपने टारगेट को चुन चुनकर खत्म करने के लिए विख्यात है। दोनों देशों ईरान और Israel में परमाणु हथियारों की क्या स्थिति है, इसको लेकर भी हम बता दें कि दावा यह भी किया जाता है कि ईरान के पास परमाणु हथियार है। हालाँकि ईरान ने कभी खुलकर न तो माना है और न तो कभी इसकी पुष्टि हो पाई है। उधर Israel के पास कम से कम एक दर्जन परमाणु हथियार है। Israel ने भी कभी खुलकर नहीं माना है कि उसके पास Nuclear वेपन है, लेकिन तमाम डिफेंस एक्सपर्ट्स और थिंक टैंक ने इसकी पुष्टि की है। अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर ईरान Israel से थोड़ा कमजोर है। साल 2024 में ईरान की जीडीपी प्लस तीन सौ अट्ठासी दशमलव आठ चार बिलियन रहने का अनुमान है। ईरान की अर्थव्यवस्था और कमाई का सबसे बड़ा स्रोत तेल और प्राकृतिक गैस भंडार है। ईरान नेचुरल गैस के भंडार के मामले में दुनिया में दूसरे स्थान पर और ऑयल रिजर्व के मामले में चौथे स्थान पर है। ईरान दुनिया के कई देशों को तेल और नेचुरल गैस का निर्यात करता है। ईरान की कुल जीडीपी 413 बिलियन डॉलर की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान का रक्षा बजट 7.4 बिलियन डॉलर है, जो जीडीपी के मुकाबले दो प्रतिशत से आसपास बैठता है। वहीं भारत के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि हमले ईरान और Israel से संयम बरतने के लिए कहा है। पश्चिमी एशिया में बढ़ रहा तनाव नागरिकों के लिए सही नहीं है। Israel ईरान पर मिसाइल हमले की तैयारी कर रहा है। भारत के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि संघर्ष व्यापक रूप से न बढ़े, इसलिए जरूरी है कि सभी मुद्दों को बातचीत और कूटनीति के माध्यम से सुलझाया जाना चाहिए। ईरान द्वारा Israel पर किए गए मिसाइल हमले के बाद दिल्ली स्थित इजरायली दूतावास की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसके साथ ही विदेश मंत्रालय ने भारतीयों के लिए एडवाइजरी भी जारी की है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने चेतावनी जारी कर भारतीय नागरिकों को ईरान की सभी गैर जरूरी यात्राओं से बचने की सलाह भी दी है।
वर्तमान में ईरान में रहने वाले लोगों से अनुरोध है कि वे सतर्क रहे और तेहरान में भारतीय दूतावास के संपर्क में रहे। इजरायल ईरान संघर्ष के बीच चीन ने वैश्विक शक्तियों से अपील की है। वहीं सऊदी अरब के अर्थव्यवस्था मंत्री फैसल अल इब्राहिम ने कहा है कि उनका देश तनाव कम करने और बातचीत की उम्मीद में है। पोप फ्रांसिस ने सीरिया से लेकर यूक्रेन तक हो रहे संघर्षों के लिए उपवास और प्रार्थना का ऐलान भी किया है। संयुक्त राष्ट्र प्रमुख एंटोनिया गुटेरेस को इजरायल में प्रवेश से रोकने के फैसले की जर्मनी ने निंदा की है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टारमर ने इजरायल पर ईरानी हमले की कड़ी निंदा की है। तो आपको ये हमारी रिपोर्ट कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही हम ये भी कह रहे हैं कि अगर आपको ये खबर अच्छी लगी है तो आप लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलें। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।